राजदानी भोपाल के रायसेन विदीशा रोड सित 21 एकड की एक आवासी भूम पर बड़े फर्जी वाड़ा का मामला सामने आया दरसल कुछ वर्षों पूर दो पार्टनर थे जिसमें तीकमगड की रहने वाली डॉक्टर मांडवी साहू बोपाल के आरडी साहू शामिल थे लेकिन इनके बीच कुछ समय पहले विवाद हो गया डॉक्टर मांडवी साहू ने बताये कि इस विवाद का फायदा उठाते हुए आरडी साहू ने फरजी तरीके से शेत्र के उनके हिस्ते की भी जमीन थी उसको फरजी तरीके से दस्ताविस तयार कर विक्रे कर दिया मांडवी साहू ने कहा कि आरडी साहू ने उन्हें करोडों रुपे के चेक भी दिये थे लेकिन वा बाउंस हो गए इतना ही नहीं चेक बाउंस की मामले में उनका अस्थाई वारंटी भी जारी है दूसरी द्रप कलेक्टर से लेकर इस्थानी पुलिस अधिकारियों तक तमाम शिकायतों के बाद भी कोई कारवाई नहीं हो रही जिसे वाप परेशान हैं और न्याय के लिए भटक रही हैं मेरा नाम संतोस लोट है हमारी सिस्थाने माणवी साउ जो ठीका मुले रहती हैं उन्होंने ये जमीन खिरी दी थी तो ये हैं हमारे आडी साउ करके हैं उनको तेस्यार कुछ दिसमिल की पावर दिये थे तो उन्हें तेस्यार कुछ दिसमिल की पावर दिये थे तो उन्होंने ये जमीन खिरी दी थी तो ये हैं हमारे RDA साहू करके हैं, उनको 23 गडिसमिल की पावर दिये थे, उनने 23 गडिसमिल की पावर ने पूरे 11 एकड बेज दिये जिसमें अभी हमारी बटान हुई है, 33 16 डिसमिल में, तो ये प्लाट मकान सारी बेज जुका है और RDA साहू फरोड कर दिया इसने मुझे फसाने के लिए से दो बार हर्जियन एक्ति में जुटी शिकायत करा चुका है रामदास के जो उसने फरजी सिगनेचर करके कुछ रजिस्टियां की है तेही सजार इसके खिलाप मैंने पुलिस थाने में की थी इसके बाद नियालाई के थू इसके अगेंस धारा दो धाराओं के तहट जड़ा कर रहे है एक्स पैज़र नावा है